So guys welcome back to another video. तो इस वीडियो में भी आपको हिप हॉप का अपडेट्स दूंगा, तो वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर देखना। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कलमिंग भाई के बारे में। तो आप लोग जानते हो कलमिंग भाई का एक ट्रैक आया है जिसका नाम है नालायक, और जिसके बाद कलमिंग भाई एक स्टोरी लगाते हुए लिखे थे the song was a hint, समझ जाओ। तो आप में से अगर कोई भी इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस कर देना, ताकि आप लोगों तक ऐसा डेली हिप हॉप का अपडेट जाते रहे। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे किंग भाई के बारे में। तो किंग भाई का जो एल्बम आने वाला था शैंपेन टॉप, वो एल्बम पूरा आ चुका है स्पॉटिफाई पर, जिसका लिंक आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके चेक कर लेना। और किडशॉट भाई कल किंग भाई का कॉन्सर्ट में थे और स्टोरी लगाते हुए लिखे थे came to support my bro King. तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे mc stan भाई के बारे में। तो लास्ट एपिसोड में आप लोग देख सकते हो mc stan भाई को काफी सारे कंटेस्टेंट के साथ नॉमिनेट किया गया है। तो आप लोग अगर वोट देना चाहते हो तो वुड ऐप पे जाके आप लोग वोट दे सकते हो mc stan भाई को। तो चलिए अभी हम लोग बात करेंगे ग्रेविटी भाई के बारे में। तो ग्रेविटी भाई का जो ट्रैक आया था कीमोनो, उस ट्रैक ने पचास हजार स्ट्रीम्स पार कर लिया है स्पॉटिफाई पर। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं ग्रेविटी भाई को। और साथ ही साथ उन्होंने अपने स्पॉटिफाई अकाउंट पर भी हंड्रेड के मंथली लिसनर्स भी पूरा कर लिया है। तो अभी हम लोग बात करेंगे emiway बंटाई के बारे में। तो सबसे पहले तो emiway भाई का जो ट्रैक आया था हील, उस ट्रैक ने यूट्यूब पर फाइव मिलियन व्यूज पार कर लिया है। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं emiway भाई को। और जिसके बाद emiway भाई एक स्टोरी शेयर कर रहे थे जिधर basically FIFA under seventeen women's world cup में emiway भाई का ट्रैक चल रहा था, तो आप लोग थोड़ा सा सुन लो। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे कर्मा भाई के बारे में। तो आज कर्मा भाई का जन्मदिन है, तो हमारे तरफ से कर्मा भाई को जन्मदिन का बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे hustle 2.0 का कंटेस्टेंट विकेट सनी भाई के बारे में। तो भाई एक स्टोरी लगाए थे, आप लोग देख सकते हो, जो सॉन्ग राइटर और म्यूजिक कंपोजर है जानी भाई ने विकेट सनी भाई को एसएमएस करते हुए लिखे थे कमाल हो भाई, सेक्सी लग रहा था and shake, God bless you. और विकेट सनी भाई लिखे थे thank you so much जानी पाजी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो पे एक लाइक कर देना और एक comment भी कर देना। तो इस वीडियो में तो इतने ही, मिलता है सर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.